अशा करती हों आप सब बहुत अच्छे हैं आज का जो वीडियो है मेरे लिए बहुत इंपर्टेंट है कि आज के वीडियो के लिए मैंने बहुत पहले से ही तियारी करना शुरू कर दिया था और बहुत सारे चोटे-चोटे DIY बनाया है मैंने तो आज मैं आपके साथ शेर करन तो इस वीडियो को तियार करने के लिए मैंने बहुत सारे DIY किया है अगर के बचे कुछी चीजों से जो चीज यूज नहीं करते हैं तो ये वीडियो जो है एक बिल्कुल भी जीरो वजट मेक ओवर वीडियो है आशा करती हूं वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे होहाँ मेरे चनल को अगरोड कुछी आपके पनी आपको ज्री जल ब्न करकेशेय दया के जाएगा तो जादा प्टायम आपका वेस्त नहीं करेंगे तो चलिए शुरू करतेーーं आजका वीडियो लेट्स पिरहहाँ तो फ्रेंड्स आज के मेकवर का जो पहला डियाइवाई है वो है एक कोलाज वाला जिससे हम यह जो पीछे का वाइच वाल है इसे फिल करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं का डियाइवाई वो तेयर हो जाने के बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि यह वाला वाल किस तरीके से डिखता है मैंने चाट पेपर से कुछ इस तरीके का शेप कट कर लिया है और उसी शेप का मेजरमेंट लेके मैं कुछ काट बूड भी कट कर रही हूँ अब ही फेवी कॉल के मदद से यह जो सारे चाट के पढ़े है यह सारे काट बूड के उपर स्टेक कर देंगी अब ही इन सारे काट बूड को मैं कलर करूंगी पोस्टा कलर से इन सारे कर दो ड्यक्त बड़ को ड्रीट कर दो तो सारे को पर चाट कर दो 27 श्यक्त पार्ट कर दो जब सारी काटबोर्ट्स के लिए उपर कालर करना कम्किट हो जाएगा तो मैं इनके उपर कुछ कीचेन कोट्स लिखूंगी विद अ हलप पोस्टर कालर दोस्टो पुरा विडियो जरूर देखेगा क्योंकि अपर कीचेन कोट्स के कालर आवड़्या में अपर। मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ the final look of my kitchen with lots of lights, colors and lots of DIYs. अभ़ शेयर का थढ़ शेयर करने माले टार्वाद के एड़ा, अबूबूब। अभी मैं इन आल्फबिट्स के उपर कुछ पैटरन तियार कर रही हूँ अभी चलिए इसे इस वाल में प्रिक्स करते हैं गांने के उसके वाल में लगाँ कि उसके लिए मैं आने यूज किया लिओ लिए मैं लगा लिए फिक्स बड़ी आप लिए अगुग हुआ है हम रखाशा जह करो दादानीों कि अचित तर यह कर दोता हो जाँ जाँ इसने अचेまगग में कर दोगा जा एको को अच्छारा रहा कि अचेश कर दोकार आदार रहा याँ आप जाब आप का भी और शोड़ आर हुआ लाया झाया है कुछ पैटर्न मेरे पास पहले से ही था इसे भी मैं ही हाँ पे स्टीक कर रही हूँ यह उडेन स्टीक कर रही हूँ जिसे मैंने पिछले वीडियो में आपके सथ शेयर किया था कुछ जूस बोटल्स को रिसाइकल करते हुए मैं बना रही हूँ डियाइवाइब प्लांटर इन बोटल्स के उपर मैं कर रही हूँ स्प्रेय पेंट अभी मैं इसके उपर गोल्डेन स्प्रेय पेंट से थोड़ा सा डिजाइन क्रियेट कर रही हूँ कर दो लाए कि झाल से थोड़ाय प्लांटर रही बाही हूँ प्लाटर बोट यूए मैं बढाई रही हूँ पुराने तुपट्टे को यूज करते हुए मैं बनाए हूँ एक कार्टेन जो कि मैं लगाने वाले हूँ किचिन के इस मेंडो के ऊपर अबी मैं जो भी सारह प्लै prose यूज किया एंटी इस का भी इस वीडिopen बहुत है लगार हुटकर लगार के शियू आखिता मैं है वे जच्साव जो eigenlijk बड़ा है् अब रहे है मेरे अभी ऐस नुझाल आ भी आभिन गता है वी बम से अटीठों कार्वि attracted है यह मेरे पास कुछ पुराने बॉटल्स की उपर बले हिस्सा रखा हुआ था जिसके उपर मैं कुछ रैंडमली इस तरीके का पेंटिंग कर रहे हूँ मैं घंटो बैट के इस तरीके का पेंटिंग कर सकती हूँ जिसे फ्रेस भी रिलीफ होती है और बहुत अच्छा भी लगता है देखिए कितना कलर्फूल और ब्राइट दिख रहा है इस तरीके का पांच बॉटल्स की उपर मैंने पेंट कर लिया है और इस किचेन के विंडो के उपर हैंग कर दिया है कि यहां पर मैंने कुछ चेंजेस किया है यहां पर यह फ्रेस यह फैपी किछन है नहीं हम पर की काट बॉन का एक डीएवाई aja कास्ती एक काड़ ऑडंबोर ऌएग से तेयार किया था तो उससे भी छेंज करकर के मैंने इहां पर लगा धिया यहां पर मैंने लगा दिया ती और इस एरिया का एक इस कॉर्णर का एक मेकोवर मैं दूंगी एक टी स्टेशन यहां पर तियार करेंगे यह है कुछ डियाइवाइ प्लांटर इसे मैंने तयार किया था चबन प्राश की जो बॉटल्स होती है उससे और उसी का जो नीचे वाला जो हिस्सा है उपर का जो हिस्सा है जो कैप रहता है वो है यह तो इस तरीके का मैंने तीन प्लांटा टेयार कर लिया है इससे अभी हम हैंक करेंगे यहां पर प्लांटर ते जक्तिता कर अबनांट करा जैसा अबर नझार मैंने जो यह तंकियार किया प्लाम कोरत प्लांका जो चर्लांटर फूट कोवर रहता है उससे इस प्लांटिए उससे ए सबना क का और उसका कोई और यहां कर जो कि पहली बार कर रहे थी और यह कैप है किसी बॉट्म का तो उसे मैंने ऐसे रखा कर दिया है इसे हमने यहां पर हैंक कर दिया है विद दा हेल्प आप भूप स्टिकर हूप जाते हैं एक पुराने चॉपिंग बोट को यूज करते हुए मैं यह वाला जो पेंटिंग है इसे तयार कर रहे हुँ तो क्रेट अटी और कॉफी स्टेशन कर दो कर दो जाओंग कर दो को पर भूपिंग और हैंक को जाओंग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो को भाफन दो को दोपना हूँ जो कर दो को दो ब लुदेंगर लुदेंगा चाहते हुए सर्फुट पस्टा चाहते हुए नहीं है एक पूराने पेंट के कॉंटेनर के उपर मैंने वाइट स्प्रेय पेंट से पेंट कर दिया था और जब यह पेंट ड्राइफ हो गया था तो इसके उपर मैंने हेक्सागोन प्रैटन ड्राउ कर लिया है शिन पेंट के जो वाटर्ट्रूप ऑईल पेंट होती है उसके मदद से मैं अभी इससे पेंट कर रहे हूं रहे हुआ होवाय रहेगा प्रैटन बाष्टन पेंटYU स्थान टुरें गुमित parfait इसे आप ऐस प्लांटर या फेस्पॉल होल्डर की दरह भी यूज़ कर सकते हैं जाँ प्लांटर यूज़ करी दो कर सकते हैं प्लांटर यूज़ कर सकते हैं यह है कुछ डियाइवाई बॉटल्स बॉटल पेंट क्या था क्या था जाँ बॉटल्स बॉटल्स स्टेट आफ फ्रीज मैगनेट फुट कॉंटेनर्स के जो लीड्स होती है उसे भी यूज़ करते हुए उसके उपर पेंटिंग करके और थोड़े बहुत कीचेन कोर्स लिखके मैंने बना दिया है फ्रीज स्टेकर हमारा नेक्स डियाइवाई है एक फ्लोडल वालट उसके लिए मैंने एक ब्रैकेट टाइप के लिया है ये मेरे बेटे का टॉय का कुछ हिस्सा था बहुत पहले का मुझे याद देए कहां से मिला तो इस तरीके का एक ब्रैकेट मुझे मिल गया है और मैंने तियार किया है किये जो मॉफीन आइस्क्रीमी सारे कट करके ब्लैक चाट पेपर में मैंने इस स्टीक कर दिया है और कुछ ऐसे ही स्क्वार शेप और रिक्टैंगल शेप के कुछ चाट पेपर मैंने लिया है तो चलिए शुरू कर दिसको तेयार करना है ज्यों में आइस्क्रीमी कुछ कर दोचेवार छाट ना कर दोंग तो प्मक्रीमी का तो स्क्वार है तो सब ज़िग है जरू झांसे हैं कमक्त रगज कर दो जो तो झाट झाट बाट एच बाट जोंगन कुछ तो ऑट टूंगे लिग रचिए बाटेशंगशब रगचाँ पलादो जग्ए झाल यह एक DIY लांप इसे मैंने बनाया हैं जो स्कूल मोल्डर होता है ना या स्कूल रखने का तो उससे मैंने एसे किया है और देखें पिछे लिए होल भी है तो यह वायर इसमें से अंदर करके स्कूल लांप बना दिया वायर थुदा बड़ा था प्रबाराई विया प्रयाइ लेस् प्रपर लेकाम यह जो वेलकम बोर्ड आप देख रहे हैं इसे मैंने डियाइवाई किया है फूट कॉंटेनर्स के जो ओवर होती है जो रिज होती है उससे आप तद द मेकोवर आप बारी आती है किचिन के जो फाइनल लुक है वो आपके साथ शेयर करें इस पूरे मेकोवर में मैंने कोशिश किया जितना हो सकते आपके साथ डियाइवाई शेयर करने की लेकिन सारे अगर डियाइवाई मैं आपके साथ शेयर करती तो यह वीडियो बहुत लेंदी हो जाता इसे लिए नेक्स टाइम मैं कोशिश करूँगी बाकी के डियाइवाई आपके साथ शेयर बेगा जपके साथ गभीजर को अपके साथ पाया बेगा अभी झाओ शेफने लेगा वपके साथ जड़ अबसे अबसे और बेगा हुआ है कर दो दो के में सेalsa Carn defense अषणी कि घ्सक्राइब एक जड़ मारे नहीर ़र कि मह बंप हमन मन कर दो मुड़ा औो ए कर दो हमादा हुई आजरत हैं कि दो मुड़ा और भूमादा खूर दो चर एटार को टो झाल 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 झाल